फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल WorkingThoughtscurrent_affairs में स्वागत है। आज इस वीडियो में current affairs August 2021 का डिस्कस करेंगे, जो आने वाले एग्जाम्स, एसएससी, रेलवे और अन्य जनरल कॉम्पिटिशन्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। पहला क्वेश्चन है कि how many tiger reserves have received the accreditation of the global conservation assured tiger standards 2021। Accreditation का अर्थ होता है मान्यता। तो global conservation assured tiger standards 2021 में कितने टाइगर रिजर्व को दिया गया? तो इसका आंसर है 14। ये एश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड्स होता क्या चीज़ है? ये किसी भी प्रजाति के टाइगर को किसी खास रिजर्व में रखने के लिए वहाँ की परिस्थिति उस प्रजाति के लिए अनुकूल है या नहीं, ये इस स्टैंडर्ड के द्वारा पता चलता है। तो पहला मधुमलाई एंड अन्नामलाई टाइगर रिजर्व जो तमिलनाडु में है, बांदीपुर टाइगर रिजर्व जो कर्नाटका में है, पराम्बिकुलम, परम्बिकुलम टाइगर रिजर्व केरला में है, सुंदरबंस टाइगर रिजर्व जो कि वेस्ट बंगाल में है, दुधवा टाइगर रिजर्व जो कि उत्तर प्रदेश में है, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व जो कि बिहार में है, पेंच टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में है और Satpura Kanha and Panna tiger reserve जो कि मध्य प्रदेश में है। इन 14 टाइगर रिजर्व को ये स्टैंडर्ड्स दिया गया है। दूसरा क्वेश्चन है कि भारत बिल पे लिमिटेड के नए सीईओ किसको अपॉइंट किया गया है? तो Nupur Chaturvedi. Bharat bill pay limited होता क्या चीज़ है? ये एनपीसीआई का एक सब्सिडरी है जो कि बिल पेमेंट का वन स्टॉप सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Anand Radhakrishnan has recently won the prestigious Will Eisner award. The award is related to which field? Literature. तो आइजनर पुरस्कार जो है साहित्य के क्षेत्र से बिलोंग करता है। किसको मिला है? आनंद राधाकृष्णन को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 का प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो ये सही आंसर है डॉक्टर साइरस पूनावाला को। और डायरेक्ट साइरस पूनावाला जो है chairman of the Pune based vaccine maker Serum Institute of India. Serum Institute of India का चेयरमैन है। ये सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया कहाँ की है? पुणे की है, जो क्या बनाती है? वैक्सीन बनाती है। किसने टोक्यो ओलंपिक के महिला बैडमिंटन एकल में चीन की बिंग जियाओ को हराकर कांस्य पदक जीता है? तो इसका सही आंसर है PV Sindhu. PV Sindhu becomes the first Indian female Olympian to win 2 medals. PV Sindhu पहली ओलंपिक जीतने वाली महिला जिन्होंने 2 मेडल जीती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण की है? तो Bharat. The composer and singer of the theme song for the Indian Paralympic contingent Kar De Kamaal Tu. Kar De Kamaal Tu theme song के संगीतकार और गायक कौन है? संजीव सिंह है। ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? लखनऊ से बिलोंग करते हैं। ये एक दिव्यांग क्रिकेटर हैं। What is the loans disbursement target set by government under the PM Mudra Yojana for 2021-22? जो पीएम मुद्रा योजना है 2021-22 वर्ष के लिए कितना पैसा ऋण के लिए है? यह तीन ट्रिलियन। तो तीन ट्रिलियन जो रुपया है 2021-22 के लिए पीएम मुद्रा योजना के तहत सरकार द्वारा निर्धारित ऋण वितरण लक्ष्य है। केटू पर चढ़ने वाला दुनिया का सबसे कम उम्र का पर्वतारोही किसे बनाया गया है? कौन है? पाकिस्तान के क्लाइंबर सरोज कासिफ। सरोज कासिफ हैं जो कहाँ से? पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस एजेंसी ने दुनिया का पहला वाणिज्यिक पुनः प्रोग्राम करने योग्य उपग्रह यूटेलसेट क्वांटम लॉन्च किया है? यूटेलसेट क्वांटम इसको दोबारा से हम रीप्रोग्राम कर सकते हैं और दुनिया का पहला कमर्शियल रीप्रोग्रामेबल सैटेलाइट भी यू यूटेलसेट क्वांटम ही है। इसको किसने लॉन्च किया है? इसको यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया है। Which company has topped the 2021 Fortune Global List? 2021 में वॉलमार्ट ने इसमें टॉप रैंक हासिल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के नए लोकायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new Lokayukta of Maharashtra? इसका सही answer V M Kanade. V M Kanade को महाराष्ट्र का नया लोकायुक्त बनाया गया है। Which former governor of RBI recently conferred the inaugural Professor C N Rao Centenary Gold Medal? Professor C N Rao Centenary Gold Medal किस आरबीआई के गवर्नर को दिया गया है? तो इसका सही ना होगा सी रंगराजन। सी रंगराजन जो है ये आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which state has launch the first of its kind earthquake early warning mobile application named Bhukamp alert? तो इसका सही आंसर उत्तराखंड होता है। ये एक मोबाइल एप्लीकेशन है। भूकंप अलर्ट क्या है? मोबाइल एप्लीकेशन जो अर्थक्वेक आने पर ये मोबाइल अलर्ट देने लगता है। ये किसने लॉन्च किया है? ये उत्तराखंड स्टेट ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Supreme Court of India held the governor of state can pardon prisoners including in the death sentence cases. Governor's power to pardon overrides a provision given under which section? Section 433A of the Code of Criminal Procedure.
ठीक है, ये जो भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने माना कि राज्य के राज्यपाल मौत की सज़ा के मामलों सहित कैदियों को क्षमा कर सकते हैं, क्षमा करने की राज्यपाल की शक्ति किस धारा के तहत प्रावधान को ओवरराइड करती है? तो ये section 433 A of the code of criminal procedure के तहत वो गवर्नर जो है मौत की सज़ा को सहित कैदियों को क्षमा कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि World Bank has approved a dash million projects in India for a long term dam safety programme and improving the safety of and performance of the existing dams. तो इसका सही आंसर है यूएसडी 250 मिलियन डॉलर। तो वर्ल्ड बैंक ने 250 मिलियन डॉलर भारत को डैम सेफ्टी प्रोग्राम के लिए दिया गया है ताकि वो डैम की सुरक्षा मानकों को बढ़ा सके और उसका जो परफॉर्मेंस है उसको भी अच्छा कर सके। किसने दिया है? वर्ल्ड बैंक ने दिया है 250 million dollar. Which Indian wrestler has won the Bharat Kesari wrestling Dangal 2021 organised in Tamil Nadu? तो भारत केसरी रेसलिंग दंगल 2021 कहाँ पर हुआ है? तमिलनाडु में हुआ है। और इसमें किस रेसलर ने, किस पहलवान ने इसको जीता है 2021 का खिताब? लाभांशु शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड को किस नाम से अब जाना जाता है? तो major Dhyanchand. Rajiv Gandhi Khel Ratna award has been renamed Major Dhyanchand. Sports personality हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Union Minister Virendra Kumar launched which portal and mobile app to promote skill development recently? PM Daksh. PM Daksh एक मोबाइल एप्लीकेशन है जो जितना स्किल डेवलपमेंट है, स्किल डेवलपमेंट को प्रमोट करने के लिए ये लॉन्च किया गया है। तो किसने लॉन्च किया है? यूनियन मिनिस्टर वीरेंद्र कुमार ने पीएम दक्ष को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of which is the first state in the country to issue the order with regard to the implementation of the National Education Policy 2020। National education policy 2020 को इम्प्लीमेंटेशन का ऑर्डर किसने लागू किया है? तो ये है कर्नाटक। कर्नाटक पहला राज्य होगा जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को लागू करने के लिए आदेश जारी किया है। Which bowler overtook Anil Kumble's tally of 619 test wickets to become the third highest wicket taker in test cricket? ठीक है, तो किस बॉलर ने अनिल कुंबले का 619 विकेट लेने का जो श्रेय है उसको ओवरटेक किया है? James Anderson. नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the Indian Navy and dash conducted the bilateral naval exercise Zayed Talwar 2021 off coast of Abu Dhabi. तो जायद तलवार 2021 जो है कहाँ पर हुआ? अबू धाबी में हुआ। और ये नौसैनिक अभ्यास है, ये नेवल एक्सरसाइज है। भारत और यूएई के बीच में ये नेवल एक्सरसाइज हुआ है जिसका नाम क्या है? जायद तलवार 2021। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the rank of the Tokyo Olympics 2020? Bharat का टोक्यो ओलंपिक 2020 में क्या रैंक रहा? तो अड़तालीसवां रैंक रहा। वर्ल्ड बायोफ्यूल डे किस दिन होता है? 10 अगस्त को। इंटरनेशनल आर्मी गेम्स 2021 किस देश ऑर्गेनाइज करती है? रूस ऑर्गेनाइज करती है और 2021 इसका सातवां एडिशन होगा। कि who represented the Indian delegates at the eighth ministers of the justice meeting of Shanghai Cooperation Organisation? SCO का अर्थ होता है शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो शंघाई सहयोग संगठन की आठवीं न्याय मंत्री बैठक में भारतीय प्रतिनिधियों का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो union law minister Kiren Rijiju ने। कि who is the chairperson of the National Commission for Women? तो एनसीडब्ल्यू, जिसको नेशनल कमीशन फॉर वोमेन, इसके चेयरमैन किसको बनाया गया है? रेखा शर्मा को। वर्ल्ड लायन डे किस दिन मनाया जाता है? 10 अगस्त को वर्ल्ड लायन डे भी, यानी वर्ल्ड बायोफ्यूल डे पूछे या वर्ल्ड लायन डे पूछे, ये दोनों 10 अगस्त को मनाया जाता है। India will finally launch its most advance satellite G I sat one. What type of satellite is G I sat one? तो जी I set one जो है मोस्ट एडवांस सैटेलाइट है, जो <clears throat> जियो इमेजिंग सैटेलाइट का एक टाइप है। Has become the first prime minister of India to chair the United Nation Security Council open debate. संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की खुली बहस की अध्यक्षता करने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन बने? Narendra Modi. Where is the headquarters of the International Union for Conservation of Nature? तो प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ का मुख्यालय कहाँ है? Gland, Switzerland. What is the theme of the United Nation Security Council open debate 2021? तो इसका सही आंसर है enhancing maritime security a case for international cooperation. Enhancing maritime security a case for international cooperation, ये यूएनसी का 2021 का थीम है। What is the rank of the India on a low global youth development index 2020? अगर हम ग्लोबल यूथ डेवलपमेंट इंडेक्स 2020 की बात करें तो इसमें भारत का रैंक कितना है? 122वां है। Which of the following has unveiled digital Prayas, an app based digital lending platform to facilitate loans to entrepreneurs from the low income groups? Small Industries Development Bank of India ने डिजिटल प्रयास नामक एप्लीकेशन को लॉन्च किया, जिसको क्या लोन लो इनकम ग्रुप को लो लोन प्रोवाइड करने के लिए यूज़ किया जाता है। क्वेश्चन है कि which social media platform is launching a one year joint initiative with UNICEF India for child welfare? तो फेसबुक प्लस यूनिसेफ ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है, किस लिए? चाइल्ड वेलफेयर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की who is the new president of Iran? Iran के नए प्रेसिडेंट कौन है? तो इसका सही आंसर है इब्राहिम रईसी। इब्राहिम रईसी जो है ईरान के नए प्रेसिडेंट हैं Ebrahim Raisi. Twenty eighth Asian Regional Forum Ministerial meeting was held under the chairmanship of which country? Brunei.
तो twenty ASEAN regional forum ministerial meeting Brunei ने ऑर्गेनाइज किया है, अट्ठाईसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ISRO secretary doctor K Sivan, ISRO के सेक्रेटरी कौन है? के सिवान है। Formally inaugurated the health quest study. Health quest study क्या है और इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है quality upgradation enabled by space technology of ISRO. Next question है कि who is the first brand ambassador of Cashify the e commerce. तो कैशिफाई का जो है राजकुमार राव को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। वर्ल्ड एलिफेंट डे किस दिन ऑब्जर्व है? 12 अगस्त को वर्ल्ड एलिफेंट डे ऑब्जर्व किया जाता है 12 अगस्त को। The next and the last question, what is the theme of the international youth day? तो युवा दिवस किस दिन, थीम क्या है? ये युवा दिवस भी 12 अगस्त को। हाथी डे और युवा डे सेम दिन मनाया जाता है 12 अगस्त को, और इसका थीम है transforming food system, transforming food system youth innovation for human and planetary health.